हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं suzlon energy के बारे में। और देखिए, ये सबसे जो हाईलाइटेड शेयरों में से एक है अभी, और आज जो है लगभग साढ़े तीन परसेंट की इसने तेज़ी भी दिखाई हुई है। बहुत शानदार ट्रेडिंग वॉल्यूम है आज इसमें, आप देख सकते हैं बाई साइड दो करोड़ के ऑर्डर लगे हुए हैं, दो करोड़ चौबीस लाख के, और सेल साइड तीन करोड़ इक्यानवे लाख के। और कुल मिलाकर अभी जो ट्रेडिंग हुई है, अभी एक बजा है और एक बजे ट्रेडिंग हुई है नौ लाख अठहत्तर हज़ार तीस हज़ार उनचास शेयर्स की। तो देखिए, आज इसके बारे में हम इसके टारगेट जानने वाले हैं कि 2030 तक इसके टारगेट क्या हो सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा इसके बारे में जानेंगे। तो उससे पहले देखिए, देख लेते हैं इसके बारे में कुछ। तो ये एक देखिए वैश्विक पवन ऊर्जा सेक्टर की कंपनी है हमारी, विंड टरबाइन ये बनाती है। पूरे एशिया में ये चौथे नंबर पे आती है और वर्ल्ड में अगर इसकी बात करें तो ये आती है आठवें नंबर पर। और ये जो है इस क्षेत्र में बहुत पुरानी कंपनी मानी जाती है और उन्नीस सौ पचानवे से ये इसमें कामकाज करते हुए हमें दिख रही है। रिन्यूएबल एनर्जी में ये उन्नीस सौ पचानवे से हमें कामकाज करते हुए दिखती है कंपनी। एक मल्टीनेशनल कंपनी है ये। इसका क्वार्टर जो हेड क्वार्टर है इसका वो भारत में है, पुणे में। अभी share price चल रहा है इसका साढ़े दस के आसपास और 2024 के देखिए इसमें जो टारगेट हो सकते हैं वो होंगे पंद्रह से अट्ठारह रुपये तक के। इसके बाद हमें 2025 में जो इसके टारगेट देखने को मिल सकते हैं वो 25 से 30 तक के देखने को मिल सकते हैं। बात करें इसके 2026 के टारगेट की तो ये रहेंगे लगभग पचास रुपये से पैंसठ रुपये तक। और देखिए, ये सब मैं अपनी एनालिसिस पर बता रहा हूँ, कोई भी इसमें रिकमेंडेशन नहीं है बाय या सेल की। तो बाय या सेल करने से पहले आप अपनी एनालिसिस ज़रूर कर लें। और दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी ही वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलती रहेंगी। और देख लेते हैं, देखिए 2030 में जो इसके टारगेट होने वाले हैं वो होंगे 140 से डेढ़ सौ रुपये तक के। ये मेरी अपनी एनालिसिस है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।